हेलो फ्रेंड्स, मैं माधुरी और स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल Madhuri's kitchen में। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ Restaurant Style या ढाबा स्टाइल Paneer Butter Masala की रेसिपी। बहुत सारे कमेंट्स में ये रेसिपी की रिक्वेस्ट आई थी, तो मैंने सोचा आप सबके साथ एक इजी रेसिपी शेयर करूँ जो बहुत ही क्विक वाली रेसिपी है। आपको कोई भी ग्रेवी अलग से बनाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा ताम झाम करने की ज़रूरत नहीं है, कटिंग चॉपिंग भी ज़्यादा नहीं, बहुत सिंपल तरीके से एकदम फटाफट Paneer Butter Masala बन जाता है। तो चलिए बनाते हैं Paneer Butter Masala. तो यहाँ पर लेंगे एक मिक्सचर ग्राइंडर और उसमें डाला है मैंने चार टमाटर, आठ से दस लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा। यहाँ पर मैंने थोड़े से धनिया के डंठल को डाला है, एक लाल मिर्च, एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर और करीब दस से बारह काजू को मैंने भिगो कर रख दिया था, तो पानी निकाल कर उसे भी डाल देंगे। इसे ब्लेंड कर लेंगे और इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो हमारा मसालों का पेस्ट तैयार है। हमारी आधी तैयारी हो गई है, तो अब बस पनीर को टॉस करके रखना है। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक पैन और उसमें डाला है एक टेबलस्पून तेल और पनीर को मैंने क्यूब्स में कट कर लिया था, इसे डाल देंगे। और यहीं पर मैंने डाला है थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ा सा नमक। इसे हल्के हाथों से मिक्स करेंगे ताकि पनीर टूटे नहीं। इसे एक या दो मिनट के लिए पकाना है। तो पनीर अच्छे से टॉस हो गया है, इसे निकाल लेंगे और साइड में रख देंगे जब तक तैयार करते हैं इसका मसाला। इसके लिए मैंने लिया है एक कढ़ाई और उसमें डालेंगे दो टेबलस्पून Oil और एक टेबलस्पून Butter. तेल गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे एक टीस्पून जीरा, तीन इलायची, आधा इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज़पत्ता, एक सूखी लाल मिर्च। आप यहाँ पर हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। इसे थोड़ा सा भूनेंगे और यहीं पर डालेंगे एक टीस्पून कटी हुई लहसुन। इसे भूनेंगे और यहीं पर डाला है मैंने चॉप किए हुए प्याज। मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज को काट करके डाला है। इसे हाई फ्लेम पर लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे और यहीं पर डालेंगे वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहीं पर डालेंगे थोड़ा सा गर्म पानी, जिससे मसाले जले नहीं और अच्छे से भुन जाएं। प्याज और मसालों को एक या दो मिनट भूनने के बाद यहीं पर डालेंगे टमाटर और मसालों का पेस्ट। इसे मिलाएँगे और यहीं पर डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ी सी शक्कर, जो कि टमाटर की खटास को बैलेंस करेगी। और सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएँगे और इसे मीडियम हाई फ्लेम पर इसे दस से पंद्रह मिनट तक पकने देंगे।
इसमें काजू है, इसीलिए ये नीचे से लगेगी। तो बस 10 से 15 मिनट की मेहनत है, इसे लगातार चलाते रहें और अच्छे से भून लें। तो हमारा मसाला अच्छे से भून गया है। अब इसमें डालेंगे पानी। मैंने इसमें एक कप पानी डाला है और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। दो तीन मिनट पकाएंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे सारे पनीर को। उसके बाद डालेंगे दो tablespoon butter, half teaspoon roast की हुई कसूरी मेथी पाउडर, एक चुटकी गरम मसाला और एक से दो चम्मच ताज़ी मलाई और थोड़ा सा ताज़ा कटा हुआ धनिया। इन सभी को हल्के हाथों से मिक्स करेंगे ताकि पनीर टूटे नहीं। इसे हल्के हाथों से मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट के लिए पकने देंगे। यहाँ पर डालेंगे थोड़ी सी और कटी हुई धनिया। तो हमारा Paneer Butter Masala तैयार हो गया है। इसे सर्व कर लेते हैं। तो इस quick and easy paneer butter masala को आप सब एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसे रुमाली रोटी, नान या पराठे के साथ सर्व करें और कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। खाएं, खेलें और खुश रहें।